Hello friends, welcome back to my YouTube channel. इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं हमारा चैप्टर फर्स्ट और ट्रिम्फ ऑफ सर्जरी, जो कि बहुत इंटरेस्टिंग स्टोरी है। सो चलिए गाइस स्टार्ट करते हैं। इस स्टोरी की शुरुआत होती है जब हमारे नरेटर यानी कि डॉक्टर जेम्स हेरियट अपनी कार से जा रहे होते हैं, वो मिसेस पंफ्रे और उसके पेट ट्रिकी को देखते हैं। वो जब कार रोकते हैं तो ये देखकर शॉक्ड हो जाते हैं कि ट्रिकी जो है वो ब्लॉटेड सॉसेस की तरह मोटा लग रहा है, उसकी आंखें ब्लड की तरह लाल और उसकी टंग जो थी वो बाहर थी और उन्हें ट्रिकी बहुत ही वीक और बीमार लग रहा था। मिसेस पंफ्रे उन्हें बताती है कि ट्रिकी बहुत ही वीक और डल है और उन, उन्हें ऐसा लगता है कि ट्रिकी मल न्यूट्रिशन का शिकार हो गया है, इसलिए वो कहती है कि मैं ट्रिकी को ज़्यादा कुछ तो नहीं देती, बस माल्ट, कोड लीवर ऑयल और अ बाउल ऑफ हॉर्लिक्स हर रात को दे देती हूँ। तो डॉक्टर जेम्स कहते हैं कि मैंने आपको इसे स्वीट्स देने के लिए मना किया था, तो क्या आपने ऐसा किया? मिसेस पंफ्रे बताती है कि हाँ मैंने ट्राई तो किया था बट मैं ऐसा नहीं कर पाई क्योंकि ट्रिकी को चॉकलेट्स और क्रीम केक्स बहुत ज़्यादा पसंद है, तो इसलिए मैं उसे देने से मना नहीं कर पाई। डॉक्टर जेम्स सोचते हैं कि ट्रिकी तो बहुत ज़्यादा लालची है, इसे जितना आप दोगे वो उतना खा लेगा। सो, और वो डॉक्टर जेम्स मिसेस पंफ्रे से ये भी कहते हैं कि क्या आप इसे एक्सरसाइज करवा रही हैं? तो मिसेस पंफ्रे बोलती हैं कि जैसा कि आप देख सकते हैं ये मेरे साथ वॉकिंग तो करता है, बट हमारा जो गार्डनर है होडकिन, जिसके साथ ट्रिकी रिंग थ्रोइंग खेलता था, उसको भी लुम्बागो हो गया है। लुम्बागो कोई बीमारी नहीं है, बस हमारे बैक पोर्शन में मस्कुलर पेन होना, that is known as lumbago. So उसे लुम्बागो हो गया है जिस कारण वो ट्रिकी के साथ अब नहीं खेल पा रहा है। ये जानने के बाद डॉक्टर जेम्स मिसेस पंफ्रे को कहते हैं कि यदि उन्होंने ट्रिकी को एक्स्ट्रा फूड देना बंद नहीं किया और उसकी एक्सरसाइज को नहीं बढ़ाया तो ट्रिकी सच में बहुत ज़्यादा बीमार हो सकता है। तो इसे ट्रिकी को स्ट्रिक्ट डाइट फॉलो करनी होगी, जो कि मिसेस पंफ्रे के लिए बहुत डिफिकल्ट था, लेकिन वो इसके लिए मान जाती है। कुछ दिनों बाद मिसेस पंफ्रे डॉक्टर जेम्स को बताती हैं कि ट्रिकी कुछ भी नहीं खा रहा है और अपना टाइम एक ही जगह बैठे बैठे स्पेंड कर रहा है और इवन वो वोमिटिंग भी किए जा रहा है। तो डॉक्टर जेम्स ये जानने के बाद उनसे कहते हैं कि अब एक ही रास्ता है ट्रिकी को रिकवर करने का, दैट इज़ उसको आपको हॉस्पिटलाइज करना होगा for two weeks. Two weeks के लिए आप, इसके लिए आपको बुक में एक वर्ड दिया हुआ है फोर्टनाइट, जिसका मतलब होता है पीरियड ऑफ टू वीक्स। सो आपको इसे हॉस्पिटलाइज करना होगा और हम इसकी सर्जरी करेंगे। ये सुनने के बाद मिसेस पंफ्रे बहुत ही ज़्यादा दुखी हो जाती हैं कि उन्हें ट्रिकी को हॉस्पिटल भेजना होगा, लेकिन फिर भी वो इसके लिए अलो कर देती हैं। सो डॉक्टर जेम्स ट्रिकी को एक ब्लैंकेट में रैप करते हैं और उसे अपनी कार में बिठा लेते हैं। लेकिन घर के जो मेड्स थे, जो और भी लोग थे घर के, वो ट्रिकी के साथ ज़रूरी सामान जैसे कि उसके, उसके बेड, डे और नाइट का ट्रिकी का अलग बेड था, तो उसके लिए बेड्स और कुशन्स, टॉयज़ और इवन वो तीनों टाइम अलग-अलग बाउल्स में खाना खाता था, तो उसके लिए वो, वो भी भिजवा रहे थे। डॉक्टर जेम्स की कार इतना सारा सामान कैरी नहीं कर सकती थी, तो डॉक्टर जेम्स ने धीरे-धीरे अपनी कार को आगे बढ़ाया।
उन्होंने मिरर में नोटिस किया कि घर के मालिक मिसेस पंफरे और इवन जो घर के सभी लोग हैं वो रो रहे थे। अब ट्रिकी जैसे हॉस्पिटल पहुंचता है तो वहाँ के सारे डॉग्स ट्रिकी को देख के पहले तो ट्रिकी के पास आते हैं, लेकिन जब उन्हें पता चलता है कि ये उनके साथ खेलने में इंटरेस्टेड नहीं है तो वो वहाँ से चले जाते हैं। ट्रिकी को दो दिन तक केवल वाटर डाइट पर रखा जाता है, यानी कि खाने के लिए कुछ भी नहीं दिया जाता, बस पीने के लिए पानी दिया जाता है। और लास्ट में, दूसरे दिन के लास्ट में वो अपने सराउंडिंग में इंटरेस्ट शो करने लगता है और अपने कुत्तों लोगों की गैंग में शामिल हो जाता है, यानी कि उनके साथ दिन भर खेलता, इंजॉय करने लग जाता है। अब ट्रिकी खाने के लिए बाकी कुत्तों से लड़ने लगा था और इवन नाइट को वो सभी चूहे पकड़ने भी जाया करते थे। मिसेस पंफरे ट्रिकी की रिकवरी के बारे में जानने के लिए डॉक्टर जेम्स को बार बार कॉल करती है दिन में। डॉक्टर जेम्स ज़्यादा अटेंशन तो पे नहीं करते, बट वो इतना ज़रूर कहते हैं कि ट्रिकी अब आउट ऑफ डेंजर यानी कि खतरे से बाहर है। तो जैसा कि ट्रिकी अब धीरे धीरे रिकवर होने लगा था तो मिसेस पंफरे ट्रिकी के लिए एग्स और वाइन्स वगैरह वगैरह भिजवाया करती थी, जो कि ट्रिकी के डाइट के लिए ज़रूरी नहीं था। तो जो वेट और उनके पार्टनर्स थे वो उसे खाया करते थे, यानी कि उनकी रोज़ पार्टी हुआ करती थी। तो सभी बहुत खुश थे और इवन वो ट्रिकी को एज अ परमानेंट गेस्ट रखना चाहते थे। जब डॉक्टर जेम्स को पता चलता है कि मिसेस पंफरे अपने ट्रिकी यानी अपने डॉग यानी कि ट्रिकी से बहुत ज़्यादा प्यार करती है, तो इवन अभी ट्रिकी रिकवर हो चुका था तो वो मिसेस पंफरे को कॉल करते हैं और within half an hour Mrs Pumphrey वहाँ पे आ जाती हैं और ट्रिकी उन्हें देखकर, अपने ओनर को देखकर बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड होता है, दौड़कर मिसेस पंफरे के पास जाता है, उनके फेस को चाटने लगता है। मिसेस पंफरे डॉक्टर जेम्स को thank you कहती है और वो इस ट्रीटमेंट को अ ट्रिम्फ ऑफ सर्जरी के नाम से बुलाती हैं। तो I hope आपको ये चैप्टर बहुत ही अच्छे से समझ में आया होगा और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।